वेल्कम टू आबर चैनल, वेल्कम टू आबर चैनल, केमेश्ट्री विजार आज कम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, तो यदि आप मेरे चैनल, केमेश्ट्री विजार पर नए है, तो मैं आपको बता दूँ कि मैं इस चैनल पर कम से कम से कम चार्ज में 65 पर पेपर के हिसाब से आप हमसे प्राप्ट कर सकते हैं, तो यदि आप मेरे मेरे चैनल पर नए है, तो फिली चैनल को सब्सक्राब जरू कर लेजिए, और दोस्तो ग्रूप में सेर जरू कर देजिए, ताकि आपके परियास से बहुत सारे जरूत्मन लोग का नईया पार हो सकता है, बहरहाल, देखिए, अभी हम लोग पर रहे है, इस्पेक्ट्रोस के भी क्या है, और बॉर्न आपन मेरे अप्रॉक्सिमेशन को जानेंगे, और उसके बार सेलेक्शन रूल को जानेंगे, तो यहां देखिए, क्या होता है स्पेक्ट्रोस कोपी, देखिए, इस ब्रांच ऑफ साइंस डेट डिल्स बिद्ध इस्टॉड़ी स्पेक्ट्रोस कोपी, कि जो होता है एक पाउरफूल है, किसके लिए तो एक्ट्रोस ट्रक्चर और जो यूज के जाता है, इसके बीच में जो अध्यिन किया जाता है, वो उसके बीच एक टूल का काम करता है, और जार का काम करता है यह स्टॉट टैप का होता है कि तक होता है यह टू चेठ थू टाउप अब कुन-कुन होता है देखें ass ultrasound spectroscopy 말akati स्ब्सक्रिण क्या होता देखें यह ओस अप विट इस एण अनसालिटिकल टेखनेक सेगी कुछिछ एकम साइव जों सोब with the measurement of absorption of electromagnetic radiation electromagnetic radiation से जो absorb किया जाता है मेजर किया जाता है उसी को लोग बोलते हैं absorption spectroscopy राइट आप देखिए emission spectroscopy क्या है it is an analytical technique in which emission is dispersed according to some property of emission and the amount of dispersion is measured emission spectroscopy और absorption spectroscopy समाझ गया अब जैसे example देख जैसे mass spectroscopy हो गया वह सब क्या हो गया emission spectroscopy का example हो गया अब देखिए और अपन यह आप्रोक्सिमेच्चन क्या होता है खिए आफ मेर आप्रोक्सिमेच्चन इट इट इजिम्स डैट निकली आर सेवरल तावजेंड टाइंम हैवियर दिअ गेलके लेक्टाुं अधीया गया थैज मेरे इसे एजुम किए जाता कि आफ़ू सबस्युति है अधाल लेक्टेपांपल пытर एक सबहा होता है अधाल करता स्ट्रीक बुछ पीजम्ट टु इस्तेशनरी से स्टेशनरी वाइल एलेक्ट्रोन मूब्स ऐट गुछ फस्टर धन नुएक्ट्रोनुघ को सब्सक्राइप करता है निकली होते हैं ह्यावियर होते हैं किसे एलेक्टरन से अईसा माना जाता है हो सिलोली मूब करते हैं इलेक्टरॉन के पैंचाहन से पैक्षाए लिए मोशन और इंडेपिनेंट टू इच अदर तो वह तो समझ गया इसका आप देखिए एजंप्शन क्या है उसे पहले हम लोग जानेंगे इट इस टेंडर वे अप्रोक्सिमेटिंग ग्राउंड एस्टेट ऑफ मॉलिकुलर सिस्टम यह जो है इस टेंडर वे है क्या सब्सक्राइब करता है वह इतना चलता है एलेक्रों के फिक्षा के वे जो है वह माना जाता है फिक्स माना जाता है यानि स्थिर माना जाता है को निकली दूसरा एजंचन नेके दा निकलियर मोसन इजिस सो मच सरी दनीकलियर मोसन एक्सपेरियंस पोतेंशियल इस्पेरिड आउट अफर दशर्फेस ड्यूट ड्यूट आथ उसमेड सहूं तो लेटास्टेंशिय अँट्रॉट उसमें, ले हम सभख सकते हैं कि जैसे देखें मास ऑफ उलेक्ट्रॉन और मास और यहां जो है म मास आफ इलेक्ट्रॉन हाना और जा जो है वह क्या है क्या है यह अ क्या है क्य 싸 प्रतोन का फ्रस यह उपटोन प्राटोन है हाँ यहां देखे Спान्स सेडर पार्तिकल स्टेर्क्ल सिस्टम और मौनकूल ढास्व्य क्यों संब नाव प्रते क्यों प्रतिकल आफ उलेमलिकूल टूंकुल हम deliberately सब्सक्राइब करेंगे अब हम करेंगे अप्लाइब करेंगे इसको डेंजर इक्वेशन को तो इसको डेंजर इक्वेशन आपको याद है ने यह ब्राबर एक्वाइब यह ब्राबर यह जो है एक्वेशन इस इसके बात यानि हम इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या होता है तो सेलेक्शन रूल देखें यहां सेलेक्शन रूल क्या होता है सो सेलेक्शन रूल क्या है कि जब लाइट को टॉल किया जाता है यानि लाइट टॉल पर टॉल किया जाता है तो लटकाया जाता है तो लाइट एक जब्शोब करता है नॉट डिपेंड रूल और किसी बीट नहीं करता है उसको क्या बोलते हैं इस पर करका होते हैं कौन-कौन होता है पहला देखें इस्पिन सेलेक्शन रूल क्या होता है देखें यहां इदेक्ञें वोडियो की क्वालिटी थोड़ा विक हो सकता है मैं मानता हूं लेकिन आप इसको अच्छे से ज्यादा क्वाइटी पर करके यानि 360 या 480 के वह पे करके रिजोल्योशन बढ़ा करके आप देख सकते हैं अच्छा से आपको विजवल हो जाएगा तो इसका कोई इसू नहीं है आप देख सकते हैं अच्छा से और यदि आपको लग रहा है कि मेरे लिए यह इतना किया जा रहा है तो प्लीज चैनल को सस्क्राब जरू कर लिजे और दोस्तों ग्रूप में सेर कर देजे ताकि आपके परियास से बहुत सारे ज़रूपन लोग का नया पार हो सकता है तो देखिए यहां इस्पिन सेलेक्शन रूल इस्टेट डैट ट्रांजिशन एलेक्ट्रोनिक इनर्जी ओफ लेवल ओफ मॉलिकुल में अकर प्रोवाइड इनर्जी लेवल इनवल्ड इन ट्रांजिशन और अफ सम मल्टिप्लिशिटी राइट यह स्पिन सेलेक्शन रूल हो गया अब देखिए लेपोरेट लेपोरेट सेलेक्शन रूल क्या है तो इस्ट्रांजिशन हुच एलाव चेंज इन लेंथ यानि याल डैट डिएल डॉट इन लेपोरेट ट्रांजिशन और अलसो कॉल्ड डिपोरेट सेलेक्शन रूल इससे को यह लोग लगसेल पूलते हैं ताइव होप कि आपको यह वीडियो समझ में आहा होगा कैसा लगा यह वीडियो कमेंट पर अपने जरूर लिखें अव्मीड करते हैं कि आपको वीडियो समझ में आया होगा थैंक्स पूर वाचिंग केमिश्टी विजार इच आल्वेज विद थीयो